अमरनाथ गुफा के पास कल शुक्रवार को तबाही का मंजर देखने को मिला। कल शाम करीब साढ़े पांच बजे अचानक बादल फटने के बाद दिल दहला देने वाला मंजर सामने आया। सूत्रों के अनुसार इस घटना में करीब पंद्रह लोगों की मौत की खबर है। वहीं कई लोग अभी भी लापता हैं। भारतीय सेना आईटीबीपी और जम्मू कश्मीर पुलिस की ओर से कल रात से युद्ध स्तर पर रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। आईटीबीपी की ओर से बताया गया कि कल शाम जिस समय बादल फटा उस समय गुफा के पास करीब 10 से पंद्रह हजार श्रद्धालु मौजूद थे। जब तेज बारिश शुरू हुई थी उसके बाद श्रद्धालुओं से अपने टेंट छोड़कर दूसरी जगह पर चले जाने की अपील आईटीबीपी की ओर से की गई थी, लेकिन जैसे ही बादल फटा वहां मौजूद श्रद्धालुओं में हाहाकार मच गया। बादल फटने के जो वीडियो सामने आए हैं वो बहुत ही डराने वाले हैं। इस त्रासदी में जान गंवाने वालों में तीन महिलाएं भी शामिल हैं। पैंतीस से चालीस श्रद्धालुओं के अभी भी मलबे में फंसे होने की खबर है। जानकारी के मुताबिक गुफा के पास फंसे यात्रियों को पंचतरणी ले जाया जा रहा है। वहीं घटना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गहरा दुख जाहिर किया है। पीएम मोदी ने श्री अमरनाथ श्राइन बोर्ड के अध्यक्ष और जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा से घटना की पूरी जानकारी ली है।